बिग बॉस 17 चलिए बात करते हैं कि वही बिग बॉस के कल के एपिसोड में क्या कुछ वाय रिव्यू आज मैं बहुत लेट कर रही हूँ क्योंकि थोड़ी बिजी थी मैं तो चलिए बात करते हैं कि ये जो लास्ट लास्ट में अभिशेक और विगी की फाइट हुई उस फाइट के बारे में क्या कहना है आप सबका मतलब आपको ऐसा नहीं लगा कि अभिशेक जो कर रहा है अब वो इस इंटेंशन से कर रहा है कि भाई मैं अच्छा दिखूं मैं बुरा दिखूं लेकिन मैं दिखतो रहा हूँ और मैं दिखने के लिए अब कुछ भी करूंगा क्योंकि जिस तरीके से उसने विकी से फाइट की बहां पे उस फाइट की कोई जरूरत नहीं थी कोई भी जरूरत नहीं थी उस फाइट की और ऐसा लगा कि अभिशेक जान बूज के विकी के पास गया और उससे लड़ रहा था विकी ने बड़े प्यार से उसको समझाना चाहा कि देख भाई दोस्ती जरूरी तो होती ही है लेकिन अभिशेक आपको एक बात तो समझनी पड़ेगी कि आप जो गेम खेल रहे हो वो गेम कहीं से भी अच्छा तो नहीं लग रहा है कहीं से भी अच्छा नहीं लग रहा है सबसे पहले आपको लगता है कि आप individual खेल रहो आप individual खेलो आप अपनी राय रखो लेकिन ऐसा नहीं होता है कि आप किसी के साथ रिस्ता ही नहीं बनाना चाहते हैं और आप ऐसे हो नहीं यह हम सब को भी दिखता है कि आप ऐसे हो नहीं आप रिस्ता बनाना चाहते हो लेकिन आप जब रिस्ता बनाते हो तो लोग वहां पर आपको कह देते हैं कि विकी के आप क्या असिस्टेंट लग रहे हो या विकी के नीचे लग रहे हो तो आपको इस बात का रिलाइजेशन हो गया है कि आपने कल बोला भी एपिसोड में कि भाई आपके साथ गेम खेलने से बहता और आप लोग उससे राय लेने तो जाते ही हो तो विकी के अंडर में खेलने से अगर आपको इतनी तक्लीफ है तो आप जो ये इंडिविज्वल वाला गेम खेल रहे हो ना ये इंडिविजवल गेम बिलकुल भी अप्रेशिएट करने लाक तो नहीं है क्योंकि कल विकी बिलकुल भी प्यार से आप से बात करना था भी लडने के mood में नहीं था लेकिन पता नहीं क्यों घर में लोगों को लग रहा है कि वो विकी से लड लेंगे तो बहुत स्ट्रॉंग नजर आ जाएंगे जैसे कि अरुन जी भी अरण जी को भी कोई मिल नहीं रहा है लड़ने के लिए तो वो विकी के पीछे पड़ गया है उसको पोक करते हुए नजर आ रहा है एश्वर्या का कोई दूसरा आपसन नहीं है तो वो विकी से लड़ने लग जाती है नील के पास कोई दूसरा उप्सन नहीं है तो वो विकी से लड़ने लग जाता है और अब अभिशेक आपका भी पैटर्न बन चुका है कि आपने एक बार जो वो डिस्रेस्पेक्ट वाली लाइन लांगी है दिवाली वाले टास्क के बाद से उसके बाद से आप तुरंट तू तड़ाग पर आ जाते हो भाई ये वाली बात तो मुझे समझी में नहीं आती है कि आप किसी से आप आप करके बात कर रहे हो और तुरंट आप वो वाली लाइन को लांग के आप फिर तू-तू करने लग जा रहे हो तो ये बताता है कि अभिशेक आप गेम में तो बहुत इंवाल्ब हो लेकिन आपको ये वाल समझनी पड़ेगी कि आप बिलकुल भी अच अच्छे नहीं दिख रहे हो अगर आपको लग रहा हो कि बाहर आपकी ओडियंस बाहर आपके लोग आपसे प्यार कर रहे होंगे तो भाई कुछ लोग होंगे जो आपको अप्रिशेट करेंगे लेकिन मेरी नजर में आपको कोई वैसा काम नहीं कर रहे है जहां आपको जिस तरीके से अग्रेशन को ऑगता मैं उता है यह बंदा ऐसा ही है लेकिन यह बंदा ऐसा है कि वह रिस्तो को फिर अरिटी नहीं दे रहा है। इसको आप आप कर रहे हैं उसी को तू तू करने लग जा रहा है एक सेकेंड में तो ये वाली गेम तो बिल्कुल भी अप्रेशियेट नहीं की जा सकती है खानजादी आपके पास आके बैठती है वो अपनी बात शेयर करना चाहती है कि भाई मुझे डर लग रहा है कि मेरे घरवाले क्या सोच रहे होंगे कि जो हम यहां कर रहे हैं आप उसकी बात भी सुनने को तयार नहीं हो मतलब अगर आपसे कोई इमोशनली अटैच है और वो कुछ बात करना चाहा रहा है आपके साथ तो अभिशेक थोड़ा टाइम तो निकाल लो ना पूरे टाइम गेम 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 कॉंटेंट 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 ऐसे नही आपको पता है कि मुझे कब किसके साथ कैसा बेवार करना है क्योंकि वह आपकी स्क्रिप्ट में फिट बैठ रही है लाइन आप वैसा बेवार कर रहे हो तो अभिशेक आपको ये बात तो समझनी पड़ेगी वहीं अंकिता बैट के मुनावर से ये बात कह रही थी कि ये ज मुनावर को समझाते हुए नजर आ रही थी कि बाई जो मनारा के साथ तुम दोस्ती निभा रहे हो मुनावर तुम्हारी तरफ से तो वह 100% देते हुए तुम नजर आते हो लेकिन मनारा का क्या मनारा कोई friendship को priority नहीं देती है वो सिर्फ और सिफ गेम खेल रही है और गेम के मुनावर को हाला कि यह सब कुस दिखता है लेकिन फिर भी मुनावर ऐसे लोगों के बीच में फस चुका है मतलब एक तरफ तो वह अभिशेक को कहता है कि मेरा दोस्त है दूसरी तरफ मनारा को कहता है कि मेरी दोस्त है लेकिन दोनों ही ऐसे लोग हैं जो कि कभी भी बागी बन जाते हैं बागी इंदेसिंस की मतलब वो कभी भी अगेंस्ट में जा सकते हैं और मुनावर के साथ भी जौंकिता कह रही थी ना कि अभिशेक पता नहीं क्यों अभिशेक को ले के चल रहा है जबकि अभिशेक मौका आने पर मुनावर को भी ऐसे ही तू तू करके बात कर लेगा आज मुनावर प्यार से बात करता है तो अभिशेक उसके साथ प्यार से है लेकिन जिस दिन मुनावर ने अपनी टोन चेंज की या फिर जिस दिन मुनावर ने उसको समझाना चाहा कि भाई तू यहाँ गलत है तू ऐसे कर रहा है तू ऐसे कर रहा है उस दिन अभिशेक मुनावर भी नहीं है तो यह बात ऊसूर है कि मुनावर को थोड़ा सा अपना गेम सोच समझ के खेलना चाहिए मनारा से तो बहुत जाधा जादा से14 खेलना चाहिए क्योंकि जो मनारा कर रही है घर के अंदर अब उसको पता है मनारा को कि मुझे अपनी साइड कैसे रखना है जिस तरीके से आज वो पॉफ्यूम वाली बात कर ली थी कि मैं उस पे एम से लिखके तुम्हें अपना पॉफ्यूम दे दूंगी मुझे पता है तुमापस बहुत स मैं जिससे रिस्ते बनाता हूं उन रिस्तों को मैं आसानी से तोड़तों नहीं पाता हूं तो मुनावर आपको समझना होगा कि यह एक गेम शो है आप रिस्ते जरूरी भी है बार-बार कहा जा रहा है कि रिस्तों का ही शो है या तो आप दुस्मनी करिए तो आप दोस्ती क करिए कुछ भी करिए लेकिन रिस्ते बनाईए लेकिन ऐसे भी मत बनाईए जहां पर आप बार बार एक घेरे में आके फस जा रहे हैं कि अब आप क्या करें क्योंकि मनारा तो अनुरा के पास भी जाके वह बात कर लेती है मनारा आपके पास भी आके बात कर लेती है और मनारा ये करती ही रहेगी तो ये वाली बात है अच्छा आज अरुन जी को पता नहीं क्या हो गया था कि वो अब विकी के ही पीछे पड़ गया और continue विकी को पोकिये जा रहे है लेकिन विकी ने भी जिस तरीके से अपनी बातों से अरुन जी को बताया है कि भाईयरुन गेम खेलना अच्छी बात है दो दिन से जाग गयो हो नं कैसा रहा दो दिन से गेम जब खेल रहे हैं तो वाखके ही में अरुन जी दो दिन से ही आप जागे हो तो थोड़ा सा धीरेस धारो और जिस विकी के सहारे आप भी दिल दिमाग सब यूज़ करना पड़ता है और देखना पड़ता है कि सही और गलत क्या है कई बारी आप content के चकर में बहुत ज़्यादा गलत दिख जाते हो और वो appreciate करने वाली तो बात नहीं है आज विकी के विग के बारे में भी बात हुई और आपने कहा कि ये पहनने का टाइम आ गया अच्छा वो वाला टाइम आ गया तो ये सब कुछ वहाँ पे अंकिता हालाके stand लेती भी नजर आई लेकिन विकी ने कहा कि अंकिता चुप हो जा क्योंकि विकी को पता था कि ये बात होगी तो बात दूर तक जाएगी और क्यों इस बारे में बात करनी तो विकी ने वहाँ पे ठीक क्या कि अंकिता को भी चुप कराती है कि अंकिता चुप हो जा लेकिन ये बात तो ओडियंस के सामने आ ही गई और ओडियंस को पता तो चली ही गया तो इस तरीके से कुछ बात दे हूँ अच्छा अभिशेक ने भी अपनी फाइट में एक चीज बोली कि भाई शकल के उपर मजगे कि विकी ने बोला कि भाई तो अपनी शकल तो देख तो कैसा हो गया है मतलब उसका सेंस ये था कि तो गेम के चकल में प्सट्रोफ बोल की वो ते तो कर जिकी यह ल कि विकी उस्का अ कि a क्या कूद नां में इसका अभिशेकश लेकिन अभिशेकन यह जानव को लिए कि शकल और वह बालों के बाड़ में बात कर सकता तो उसने काकि षपका कि वई शकल की तो बात ही चालू कर दूँगा तो अभिशेक सलमान खान के समझाने के बाद भी हमें लगा था कि आप में क्या पता थोड़ा कि सलमान सर देखो मैं सिफ इक्षा से फाइट निकर सकता हूं मैं विकी से भी फाइट कर सकता हूं तो ठीक है भाई अब जो भी बनने की कोसिस कर रहे हो यहां पे लेकिन अच्छे तो नहीं लग रहे हो क्योंकि हम मैं खुद आपका साइड हर बार लेती हूं मुझे लगता ह कि आप दिल के बन दे हो मुझे लगता है कि आप इमोशनल बन दे हो लेकिन ऐसे नहीं होता है सिर्फ आप अपने स्वार्थ के लिए आप ऐसा लग रहे है कि आप खांजादी को भी यूज कर रहे हो और खांजादी जो हर बार डरती है आपके पास जाने से आप खांजाद डरती है और उसका डरना बनता है और मुझे तो लगता है कि खांजादी को भी ना एक इस्टे पीछे ले लेना चाहिए और अपनी इंडिविजवल गेम खेलनी चाहिए अच्छा आज खांजादी की भी फाइट हो गई अंकीता से मतलब खांजादी जिसने तुम्हें समाला जिसने तुम्हें फिर से खड़ा किया तो मुझे से लड़ने लग गई आच तो थोड़ा तुम भी सोचो ना खांजादी की क्या कर रही हो और एक पर गुस्टे में आई तो फिर मनारा ठीक कहती है मनारा बिलकुल सही कहती है आपके बारे में ऐसा नहीं होता है खांजाद और मनारा से कहती है कि मनारा मुझे तु एक प्यारी सी क्यूट सी बच्ची लगती है जो कि थोड़ी रिजड है जो कि थोड़ी सी ऐसी है कि बस उसको गुसा आता है और वहां पर मनारा का क्या कहना है मुझे आपसे वो वाली वाइब नहीं आती है मुझे ऐसा लगता है कि आप थोड़ी सी ऐसी ओर्डरिंग मतलब ओर्डर देती हुई सी नजर आती है मुझे आपकी कुछ चीज पसंद नहीं है ठीक है वही मना रहा है यह आपका कॉल हो सकता है लेकिन अंकीता में भी वैसी ही है सायद इसलिए वो बार बार आपके पास आती है ऐसा नहीं है कि हमने सर्फ आज के एपिसोड में देखा है केंग किता आपके पास गई गया वो कल आप जब सना के लिए आप रो रही थी तो भी वो आपके पास गई उन्होंने उसने आपको हग किया और वहाँ पे भी आपका जो टॉंट का लेबल था ना वो ये था वहाँ भी आप ये कह रही ये मुझे कंफ्यूज सी लगती थी सना चालाक सी नहीं लगती थी तो मना रहा है जो आपका टोन होता है ना आपके वो जो वाट्स होते हैं वो इतने टॉंटिंग वाले होते हैं कि अगर सुनने जाया तो फिर बुरा तो लगता है फिर अंकिता ने आपको हग की और मुनावर को समझाया है विकी ने बड़े अच्छे से समझाया मुनावर को कि मुनावर देख तू एक शाइनिंग स्टार की तरह यहां नजर आता है तू बहुत अच्छा कर रहा है शो में तो अपने गेम को थोड़ा सा इंप्रूव कर और दोस्तियों के चकर में इतना मत कि तू अपना गेम भूल जा क्योंकि तुझे पता है कि तुझे लोग यूज कर रहे हैं और मनारा ओविसली यूज तो कर रही है मुनावर का भरपूर तो मुनावर तेरे को ये बात समझनी पड़ेगी और इमोसनल होना अच्छी बात है लेकिन इतना भी नहीं कि मतलब ख भूल जाओ तो खुद को याद रखो और तेरी बाहर एक लाइफ है उसकी बारे में सोच और सब कुछ कर उसे साब से तो आज बेसिकली मुनावर को समझाते हुए है लोग नजर आ है इशा ने समझा इशा भी भाई बड़ी स्वाटेट दिख रही है आज कल और जिस तरीक से आप आपका जो पैटर्न बन चुका है ना वो थोड़ा वो अजीव लग रहा है मतलब आज आप कहीं भी नहीं थे पूरे एपिसोड में लेकिन लास्ट में जो आपने वो दस मिनट का सीन क्रियेट किया और पूरे घर वाले आके एक कमरे में इकठे हो गया दिमाग वाल कमरे में तो वही बताता है कि आपको कॉंटेंट क्रियेट करना तो आता है लेकिन अब उस कॉंटेंट क्रियेशन में आप सही और गलत दिखते हैं तो यह सारी चीजे रहीं आज के एपिसोड में भाई और अवरा अवरा घर के अंदर आया हुए और और ने बहुत सारा तो आउरा पूरा एंटरेंट कर रहा है और चिंटू के साथ मदलब मुझे लगता है जो बने हुए यह दोनों-टों-चंगो मंग अच्छे भी लग रहा हैические मुझे लगता है कि अभी आवरा कुछ दिन रुखने वाला है क्योंकि घर में थोड़ी एंटर्टेन्मेंट की विजरूरत है तो यह चंगो मंगो मिलके एंटर्टेन्मेंट तो देने वाले हैं और मचा आएगा इन दोनों को देख करके और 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 किसके बारे में हम बात कर स अब ने फिर वेट कर वाईना आपने पूरे 5 मिनिट वेट कर विजरूरत है तो मतलब तो मतलब धर ऑट तो ऐसे वाले उठाओ गरसे बटे और आइसमें चाहिए नहीं होता है और थो यह तो पिर वेट कर आज़ाओ नहीं होता है और आपका जो यह तरीका है ना कि आपने क्या उखाड लिया तो बताओ ना तुमने क्या उखाडा भी तक तो यह उखाड लिया एश्वर्या के वर्ट्स तो थोड़े से उपर नीचे जाते हैं एश्वर्या को यह समझना पड़ेगा और एश्वर्या थोड़ा सा फन के खड़ा रहता है कि मुझे तो स्टेंड लेना इश्वर है के लिए तो ये जो हस्वेंड वाइफ है ना इनका तो मतलब एक ये तो लोग एसी बाते करते हैं तो लोग बहुत सारा प्यार करते है अपके के करते हैं , मैं औंगल से यृई तो अपके लूग बागियों मिलती हुए नेक्स्ट वीडियो में तक लिवाय वे टेकिर अपना ख्याहा लगिये